जीत का डंका तुम्हारा बजेगा आज का यहाद डिवाइन संदेश तुम्हारे जीवन को पूर्ण रूप से बदल देगा पर मात्मा कहते हैं मेरे प्रिये तुम्हारा विश्वास से ही तुम्हारी ताकत हैं और तुम अपने ताकत से ही अपने जीवन के हर एक कार्य को सफलता पूर्बग आगे बढ़ा रहे हो मेरे बच्चे करते जाओ अपने कार्य को तुम्हे मेरा आशिरवात है तुम्हार छेत्र में सफलता प्राप्त करोगे और तुम्हें तुम्हारे पिता का यहाँ बाता है कि मैं तुम्हें कभी भी किसी भी शन भी कमजोर नहीं होने दूँगा तुमने बहुत सारे महापुर्षों का नाम सुना होगा अपने जीवन में बहुत बड़ा मुकाम हादिल गिया था जिन होने परन्तु यहाँ तुम नहीं जानते यदि तुम एक सफल प्रयास करोगे तो उनमें तुम्हारा नाम भी शामिल हो सकता है बस अपना नजरिया अच्छा रखना दूसरों के बारे में अच्छा सोचना अच्छे कारियों में लगे रहना यदि आपको परमपिता परमिश्वर पर भरोसा है तो इस दिव्य संदेश को अभी तुरंथ ही लाइक करें मेरे पीए जिन्दिकी में कभी भी तुम नकरातमक बातों पर ध्यान मत देना ऐसी शकरातमक सोच रखना जीवन में जो तुम्हें सुखत पूर्वत वर्तित करवा सके नकरातमक लोगों से दूर रहे क्योंकि ऐसे लोग तुम्हारे मन में नकरातमक सोच बढ़ ही देते हैं यदि आप सकरातमक सोच को रखना चाहते हैं तो यस अवश्य ही लिखे मेरे बच्चे जीवन में एक लक्ष ले लो और उस लक्ष के प्रती ही अपना कदम आगे बढ़ाओ अपनी कीमती समय को बरबाद मत्य करो क्योंकि यह समय फिर तुम्हारे जीवन में दोबारा कभी भी नहीं आने वाला है यह अनमोल है और तुम बहु मोल्य हो इसलिए अपने समय के कीमत को समझो यदि प्रयास का पहला कदम उठा रहे हो तो यस अवश्य ही लिखो मेरे प्रिये अपने जीवन में मित्र और चित्र समझ कर बनाना जो रंग तुम भरोगे वही रंग तुम्हारे जीवन में उतरता जाएगा इस शंटिवाइन की शक्तियां तुम्हें सफल पनाने के लिए तुम्हारे कार्य को पूर्ण करने के लिए अपना प्रयतन लगा रही हैं पचकुस पर्यास तुम्हें लगाना है और जीवन हमीशा के लिए सुखद हो जाएगा दिव्प्य शक्तियों से चूरने के लिए 1111 अभी लिखे पर्मात्मा कहते हैं मेरे बच्चे मेरी संकेतों को अब समझो मेरे अपने जीवन में आगे पर हूँ तुम्हें अचानक से जीवन में पहुत बड़ा कुछ मिलने बाला है मैं जो रह तुम्हें दिखा रहा हूँ उस सही रह पर तुम्हें चलना होगा यदि उस रह पर चलने के लिए तयार हो तो हर हर महाते अवश्य से ही लिखे मेरे बच्चे मैं तुम्हारे साथ रहूँगा मैं तुम्हारा साथ दूँगा लेकिन तुम्हें उस रहा पर टरना नहीं है केवल विजे ही विजे राप्त करनी है बहुत परीचीत हासिल करनी है यदि तुम अपने डर पर काबू पा लेते हो तो इस संसार में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो तुम पा नहीं सको जिन्दगी भर तुमने जो प्रयास किया है और जितनी रुकावटे आई हैं तुम्हारे जीवन में अब वहर रुकावटे तुम्हारे जीवन से सदा के लिए दूर हो जाएंगी अनवाशक परंतु यहाँ बात सत्य है कि तुम्हें डर्ण का सामना करना होगा यदे तुम किसी पूरी अवस्था में या किसी पूरी कार्य को डर के मारे कर बैठते हो तो तुम्हें इसका नकरा तमक पर नाम भी जेलना ही पड़ेगा इसे लिए मेरे पच्चे सही कार्य को आगे बढ़ाते रहो जीवन में पीछे मुर कर नहीं देखना है रहा देख रही है चिंता मत करो मैं जो रहा तुम्हें दिखा रहा हूं उस रहा पर केवल तुम्हें खुश्यां ही खुश्यां प्राप्त होंगी यदि उस रहा पर चलने के लिए तयार हो तो अंक 555 अभी लिखे मेरे बच्चे अब जो मैं तुम्हें पताने जा रहा हूं उसे ध्यान पूर्वक समझो अगले 11 घंटे के अंदर तुम्हें अभास होगा कि मैं तुम्हारे बहुत ही पास हूं यह संदेश तुम्हारे पास आने का यही उत्देश है कि तुम्हारे सभी कष्ट अब तूर हो रहे हैं मेरी शक्तियां तुम्हारे जीवन में बड़े पदलाव ला रही हैं तुम इसे अभी महसूस कर सकते हूं परन्तु जैसे जैसे समय बीतेगा तुम्हें सब कुछ इस पश्ट होता चला जाएगा तुम अपने जीवन के हर एक नए चलन पर आगे पर रही हूं चीजे तुम्हारे लिए आसान करती जा रही हैं यहाँ मुश्किल तोर भी गुजर जाएंगे तुम्हारे स्वपन प्रकट हो रहे हैं इस भागेशाली एंजलिक नंबर को बार बार कहे और लिखे 1176 मैं तिव्य खुश्यों के लिए तयार हूं अगले कुछ हपतों के तोरान खुश्यों अचानक अचानक से तुम्हारे त्वार पर दस्तक देंगी मेरे बच्चे यह तुम्हारे लिए बहतरीन अफसरों का समय है जीवन में अधिक शांती उर्जा रचनातमक और अंतरिक शक्ति बढ़ेंगी भागे शाली एंजलिक नंबर 111 लिखे क्योंकि यह पहुत शक्ति शाली एंजलिक तंक्या है तुम्हारे मार्ग में आ रहे हर एक काटो को जुन लिया जाएगा अब हार मानने का समय नहीं है तुम्हें पता है कि तुम किस दिशा के लिए काड़े कर रहे हो मैं तुम्हारी इच्छा को जानता हूँ और तुम्हें प्रकट करने के लिए तुम्हारी सहायता कर रहा हूँ भले ही अभी तुम्हें मेरा साथ मेरा प्यार ना दिख रहा हो परन्तु समय तुम्हें सब कुछ समझा देगा मेरे बच्चे तुम जितना ज़्यादा अधिक सोचते हो उससे कहीं अधिक मैंने तुम्हारे लिए बहुत पहले ही सोच कर रखा है इस मैने के अंध से पहले तुम किसी बड़े चश्न का हिस्सा बनोगे जहां तुम बड़े ही सुगून और आनंद की अनुभूती करोगे विश्वात की शक्ति शाली शक्तियों को गदित में ला सकती हैं हमारे विचार और विश्वास हमारी भास्ति विक्ता को आकार दे सकते हैं अफसरों को आकरशित करना और खुलने वाले तरवाजे जिने हम कभी जानते भी नहीं थे मा को सुगुन से भरने के लिए हरे कृष्णा हरे रामा अवश्य ही लिखे मेरे बच्चे तुम्हारे चमक जल्द ही प्रकट होने वाले हैं नई नई चीजों को अजमाएं क्योंकि आगे भविश्य में एक सुन्दर तलाव तुम्हारे जीवन का खुलने जा रहा है जो चीजे हैं तुम्हारे पास सहज रूप से उनके लिए प्रम्बांड को पार बार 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 भार धन्यवाद कहे प्रकृति के सुद्ध वातावर्ण में सुएम को पूरी तरह से डूबो ले मेरे बच्चे तुम असंभत शर्व सेष्ट बनने के लिए प्रती बंद हो प्रते एक दिन अपना जीवन इश्वर के प्रती समर्पित करो अब थोड़ा बेहतर होने की रहा पर चलो विश्वास रखो कि तुम्हारे जीवन में पहुत सारी आशिरवाद आ रही है सदेव परमिश्वर का सच्चा मार्ग दसन सबसे पहले पाने के लिए आर्थी पाठक चैनल को शीक्रिष्ष स्क्राइब करे नया जीवन नया महत्तपुन रिष्टा तुम्हारे जीवन में प्रवेश करेगा यह नया संबंद तुम्हारे और तुम्हें सबलता ही दिलाएंगी मैं तने तुम्हारा साथ कभी भी नहीं छोड़ा है नाहीं कभी छोड़ूँगा मैं तुम्हारे साथ ताथ चलता हूँ तुम्हारी राह पर मेरे प्रिये बहुत जल कुछ नहीं करने से सब कुछ करने के लिए स्वेम को तयार कर लो तुम अभी इस वक्त इस संदेश को पढ़ रहे हो तो तुम अनवेक्षित आशिरवाद आकरशित कर रहे हो शुद अद्बु साकारातमक उर्जा तुम्हारे पास आ रही है तुम्हारा संपूर्ण जीवन पैतर होगा अब ग्रहन शिल बनो स्वेम को तयार करो मेरे बच्चे यदि तुम तयार हो तो इस वर्ष का सबते शक्तिशाली अंग साथ इसलिए साथ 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 लिखे मेरे प्रिये बच्चे तुम्हारी आत्मा का साथ आत्म शरीर उपचार के समय में प्रवेश्य कर रहा है तुम संसारिक वोतिक मानसिकता से उपर उठ रहे हो भावनातमक शिव्रमाए जो तुम्हें वापस से पकर रही है उससे भी तुम बाहा निकलने की कोशेश अवक कर रहे हो चमतकार तुम्हें स्वेम खोजने आ रही है जो तुम पास्ता में चाते हो जिसके तुम हकतार हो वह आ रहा है मेरे बच्चे तुम्हारी अपनी सर्वशेश्ट जगा आ रही है तुम्हारे रास्ते में आने वाली खुश्यों को आशिरवाद को कोई नहीं रोक सकता है वह पहले से ही दिव के रूप से तुम्हारा है तुम अपने उपकार के लिए चुने गए हो उस रहा पर ध्यान कृंदित करो जिस पर तुम्हारा आशिरवाद बढ़ता है इसलिए परमेश्वर को हर पल धन्यवाद कहे और हर चीज के लिए उन्हें शुक्रियादा करे तुम एक ऐसी सुकर सुचना प्राप्त करोगे जो तुम्हारे स्वपन से प्रकट होने जा रहे हैं तुम्हारा चीवन शान्ती प्रचुर्ता के युग में प्रवेश्य कर रहा है मेरे प्रिये संदेह एक नकरातमक पूर्चा है जो बढ़ावा देती है भै और विकाश को रोप देती है यह एक बाधा के रूप में कारी को करता है यदि तुम्हें अपने स्वपन अपने लक्ष और मार्क को अवरूत करना है तो इन आशंकाओं को दूर करने की अनुमूती दू ब्रह्मान को धन्यवाद करो क्योंकि तुम्हारे रास्ते से बधाए स्वेम ही दूर हो रही है तुम सब कुछ तुरंत नहीं समझ सकते बधाएं कभी कभी सब के रूप में काम कर रही होती है और उनका निश्ठासन दर्शाता है कि तुम सीख चुके हो कि क्या तुम्हारे जीवन के लिए आवैशकता था मेरे बच्चे कुछ चीजे परदे के पीछे काम कर रही होती है वह अंदेखी नकरातमक उर्जाओं को निर्पूर्दित करते हैं और संथाएं तुम्हारी यात्रा में तुम्हारी सहायता कर रही होती है तुम उनके प्रभाव को तुरंत महसूस नहीं कर सकते हो परन्तु निश्चित रहो वहां सुक्ष्म रूप से तुम्हारे जीवन के पत को प्रभावित कर रहे हैं मेरे बच्चे ग्यानस्वरु संबंध और अंतराक्टिक शांती रिष्टे मानव जीवन का एक आनिवार्य हिस्सा है यह उपचार सक्रियां तुम्हारे जीवन में एक शुद्धता को लेकर आएंगी और इसके प्रभाव से तुम्हारे आसपास के लोग भी इसका सकरातमक लाभ उठा पाएंगे वह इसका अदभूत लाभ ले पाएंगे यह सब इस परिवर्तन चरन के तोरान ही ठीक हो जाएगा यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब आएंगे